पुराने दिनों में इंग्लेंड में टैम्स नदी लंदन के मध्य से बहती हुई, हजारों आवासों के साथ विक्सित हुई थी नदी लंदन के ताज में एक रत्न की तरह थी लेकिन प्रदूशन, सीवेज और द्योगिक कच्रे की कारण नदी खत्म होने लगी और 1957 तक प्राकृतिक इतिहास संग्रहाले द्वारा इसे जैविक रूप से मृत खोशित कर दिया गया समा चार पत्रों ने टैम्स को एक गंधी, दुरगंधी उक्तनाली के रूप में वर्नित किया ऐसा लग रहा था कि उसके बचने का कोई रास्ता नहीं है, लेकिन वो मौत को मात देते हुए वापस लौट आया मृत घोशित होने के साथ साल बाद, टैम्स दुनिया की सबसे स्वच नदियों में से एक के रूप में वापस आई आज, इसके पानी के नीचे और उपर जीवन पनप रहा है इस परिवर्तन ने अपनी उतक्रिष्ट बहाली प्रक्रिया के लिए 2010 में अंतर राष्ट्रिय थीज रिवपुरस्कार, 220,000 पाउंड का पुरस्कार जीता 200 मील लंबी नदी लंदन की बरबादी की नियती थी ये तब लंदन का कूरेदान था विक्टोरियन युक के दौरान, औद्यो की कचरा, अनुपचारित सीवेज, बूचल खानों का कचरा, सब कुछ टैम्स में चला गया और परिनामस्वरू, नदी तेजी से प्रदूशित होने लगी ग्वितिय विश्वी युद्ध में सीवेज, उपचार सयंथ पर बंबारी के कारण टैम्स में और अधिक सीवेज फैल गया इसने टैम्स को बद से बदतर स्थिती में धकेल दिया, लेकिन 1857 की भीशल गर्मी तक लोगों ने टैम्स की भयानक गंद पर ध्यान नहीं दिया प्रदूशन के कारण पानी में ऑक्सीजन की मात्रा इतनी कम हो गई कि कोई भी जीवन जीवित नहीं रह सका और परिनामस्वरूप मचली आया तो मर गई या तैर कर चली गई लंदन के ज्वेल को ग्रेट स्टिंक के रूप में ब्रांध किया गया आक्सीजन की कमी और अनुप्चारिक प्रदूशिकों के निरंतर रिसाव के कारण टैम्स से बदबू आने लगी और वह नश्ट होने लगी अंतता हुनीस सो सतावन में प्राकृते के तिहास संग्रहाले द्वारा इसे मृत घूशित कर दिया गया वास्तव में हालात इतने गंभीर थे कि यदि आप उननीस सो पचास के दर्शक में टैम्स नदी में गिर जाते तो आपको अपना पेक पंप करने के लिए अस्पताल ले जाना पर तक क्योंकि नदी अनुप्चारिक सीवेज से भरी हुई थी टैम्स लोगों के पीने के पानी का मुख्य स्रोग था लेकिन जैसे ही यह प्रदूशित हुआ 1832 में हैजा फैल गया और 22 वर्शों तक रहा जिसमें 35,000 लोगों की जान चली गई शुरुआत में तो कोई भी ये मानने को तैयार नहीं था कि पानी की वजह से मौते हो रही है इसके बजाए उन्होंने मियास्मा या वातावरन में खराब गंद को जिम्मेदार थेहराया पुनर स्थापना प्रक्रिया शुरू हुने के बाद ही हैजा पर नियंत्रन पाया जा सका भयानक बदबूदार टैम्स दग्रेट स्टिंक आखिर कार 1857 की हीट वेव के दोरान संसद के सदनों तक पहुंच गई थी इसने हैजा किर प्रकोप के साथ सांसदों को टैम्स की सफाई के लिए एक कानून पारित करने के लिए मजबूर किया और 1865 तक किसी योजना पर सहमती नहीं बनी थी इंजिनियर जोसफ बाजलगेट ने सीवेज को सीधे बेक्टन और क्रोस ने इसके आउटफॉल में मोरने की योजना बनाई जिससे मध्य लंदन में टैम्स को सीवेज मुक्त कर दिया गया इससे मध्य लंदन में बहुत सुधार हुआ लेकिन नीचे के और पानी और भी गंदा हो गया 20 साल बाद सीवेज उपचार शुरू करने से पानी का बहाव ठीक हो गया लेकिन बढ़ते और ग्योगी करन और 20 सदी की शुरुआत में लंदन की बढ़ती आबादी ने टैम्स पर दबाव डालना जारी रखा सीवेज को डायवर्ट करने से गंद तो ठीक हो गई लेकिन नदी मृत हो गई टैम्स को साफ करने का एक और मिशन 1960 में शुरू किया गया था इससे सीवेज उपचार में और सुधार हुआ और द्योगिक निर्वहन हटा दिया गया आक्सीजन का स्तर बढ़ गया और बायो डिग्रेडेबल डिटजेंट उप्योग में आने लगे नदी में जीवन वापस आ गया है साथ साल पहले टैम्स में कुछ भी जीवित नहीं रह सका था और इसे जैविक रूप से मृत गोशित कर दिया गया था लेकिन आज ये सील, सेल्मन, पोपोईज और यहां तक की कभी कभार भटकने वाली वेल और डॉल्फिन का भी घर है अपनी सफाई के बाद टैम्स अब मचलियों की एक विशाल विविद्ता का समर्थन करता है ग्रेट स्टिंग पूरी तरह से एक अलग जगह बन गई है टैम्स अब मचलियों की 125 प्रजातियों और कीचर में रहने वाले अक्षेरू की जीवों की 400 से अधिक प्रजातियों का घर है जीवन पानी में और पानी की उपर पनप रहा है जल पक्षी, जल चर और समुद्री पक्षी जो पानी से भरपूर भोजन खाते हैं ये सभी अब टैम्स के आसपास के वातावरन में निवास करते हैं इससे साफ रखना टैम्स मृत अवस्था में वापस आ गई और फल फूर रही है लेकिन बताया गया है कि हर साल टैम्स से 300 तन तक कचरा बरामद हो रहा है प्लास्टिक, विशेश रूप से प्लास्टिक की बोतलों की मात्रा हर गुजरते साल की साथ बढ़ रही है टैम्स को साफ रखना एक चुनोती बनती जा रही है अगर आपको ये विडियो पसंद आए तो कृपया लाइक कमेंट शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें